अगली खबर सिर्सा से पिछले 12 दिनों से नियमित करने की मांग को लेकर एनेचेम कर्मचारियों का आंदोलन जारी है कल सिर्सा जिला प्रधान कुंदन गावडिया लाल सही चार कर्मचारी मांगे ना मानने को लेकर पानी की 200 फिटूची टंकी पर चड़ गए जो आज दूसरे दिन भी टंकी पर धरना दे रहे हैं सरकार वे प्रशासन ने उनकी किसी भी तरह का कोई आश्वासन नहीं दिया टंकी के पास भी सैकडों की संख्या में नेचेम की महीला कर्मी वे पुरश कर्मचारी धरना जारी रखे हुए हैं सुरक्षा के लिए पुलिस बल भी मौके पर तैनात रहे चल रहे थे लेकिन सरकार के अधिकारियों ने पिछले मिने एक तुगलकी फरमान जारी कर दिया कि आपके बाइलाज फ्रीज कर रहे हैं हमारा साथी तो चाते ही नहीं थे अड़ताल पर बैठना लेकिन ये सरकार के अधिकारी सरकार को गुम्रा कर रहे हैं इसके कारणी आज हमारे सारे पूरे अर्याना पर्देश के सत्परति सत करमचारी अड़ताल पर बैठे हैं देखो हमारी मांग है नियमिती करण और जब तक हमारे करमचारीयों को पूर्ण रूप से लिखित में देखो आसवासन दो नुमंबर दो जारी किस में माननिया मुख्य मंतरी खटर साब ने गोशना की थी कि भी आपको सात्मा पे कमिशन आयोग देंगे और यह हमारा धरना चल रहा है एनच करमचारीयों को दो जो में मांगे हमारी एक ही मांगे में तो नियम्ती करना सारा की सारी हमारी मांगे नियम्ती करने के अंदर आ जाती है और इससे पहले भी हमने बहुत सारे दन्य परदर्शन किये थे और उन दन्य परदर्शन करने के बावजूद सरकार ने हमें 2017 के अंदर दिसंबर के अंदर बाईलाज लागू करे थे एक परकार के रूल करके परदर्शन करके सरकार को अगा गया कि